Hello friends, welcome to our channel multi rose life. देश कोरोना की दूसरी लहर से जूझ रहा है। कोरोना के ऐसे विपरीत समय में लोगों को अपनी immunity बढ़ाने पर विशेष जोर देने को कहा जा रहा है। एक्सपर्ट मानते हैं कि जिन लोगों की immunity अच्छी है, स्ट्रांग है, उन्हें इस समय वायरस के संक्रमण से काफी हद तक सुरक्षित माना जा सकता है। लेकिन जिनकी immunity power वीक है तो उन लोगों में कमजोरी और थकान की समस्या ज्यादा देखने को मिल रही है। और ऐसे में अगर आप इस पर विचार कर रहे हैं कि immunity बढ़ाने के लिए क्या खाना चाहिए, तो इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने वाले खाने पीने की चीजों की एक सूची जारी की है। बता दें कि इसके लिए आपको ज्यादा मशक्कत भी नहीं करनी पड़ेगी, सभी चीजें किचन में लगभग मौजूद है। तो आइए भारत सरकार द्वारा सुझाए खाद्य पदार्थों के बारे में जानते हैं। पहला, ताजे फलों का सेवन जरूरी। immunity बढ़ाने के लिए आवश्यक है खुद को हाइड्रेट रखें। खुद को हाइड्रेट रखने के लिए विटामिन और मिनरल युक्त यानी ताजा मौसमी फलों का सेवन करना, जैसे मौसमी, नींबू, पपीते, संतरे आदि को दैनिक आहार में जरूर शामिल करें। इससे आपकी immunity ही बूस्ट नहीं होगी बल्कि आपको ऊर्जा भी मिलेगी और तो और आप पूरा दिन हाइड्रेट भी रहेंगे। दूसरा, आहार में शामिल करें ये खाद्य पदार्थ। सरकार की तरफ से जारी खाद्य पदार्थों की सूची में बताया गया है कि ऐसा भोजन करना चाहिए जो उनमें मांसपेशियों को दोबारा से निर्माण, immunity और ऊर्जा के स्तर को बढ़ाने में सहायक हो, यानी साबुत अनाज जैसे रागी, जई और अमरबेल आदि का सेवन बहुत जरूरी है। तीसरा, हल्दी वाले दूध का सेवन। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट गुण मौजूद होते हैं, जिसके चलते इसका सेवन शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। शरीर की प्रतिरोधक क्षमता के चलते ये शरीर को सर्दी जुकाम जैसे रोगों से भी दूर रखता है। इसलिए लोगों को immunity बढ़ाने के लिए दिन में एक बार हल्दी वाला दूध जरूर पीना चाहिए। चौथा, खाने में प्रोटीन की मात्रा बढ़ाएं। सरकार की ओर से जारी खाद्य पदार्थ की सूची में बताया गया है कि शरीर को स्वस्थ रखने के लिए भोजन में प्रोटीन की मात्रा को बढ़ाएं। इसके लिए चिकन, मछली, अंडे, पनीर, सोयाबीन आदि बेहद फायदेमंद होते हैं। ये सभी प्रोटीन के अच्छे स्रोत होते हैं। दैनिक आहार में इन चीजों को आवश्यक शामिल करें। पांचवा, तनाव और घबराहट को कैसे करें दूर। सरकार द्वारा जारी सूची में बताया गया है कि यदि आपको चिंता या फिर घबराहट हो रही है तो सत्तर फीसदी कोको युक्त डार्क चॉकलेट खाने से लाभ मिलता है। अखरोट, बादाम, जैतून और सरसों के तेल का भी सेवन फायदेमंद माना जाता है। इसके अलावा सभी लोगों को नियमित रूप से योग और सांस लेने वाले व्यायाम जरूर करने चाहिए। ये प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के साथ आपको इसके विपरीत समय में तनाव मुक्त रहने में सहायक होता है। ऐसे में अगर आप ये सोच रहे थे कि आपको क्या खाना चाहिए, कैसे इस वायरस से लड़ सकते हैं, कैसे immunity power बढ़ेगी, तो भारत सरकार द्वारा बताई गई इस डाइट चार्ट से आपकी सारी चिंता दूर हो जाएगी। बस आपको इस डाइट चार्ट को रोज़ाना फॉलो करना है और फ़र्क आपको दिखने लगेगा। Bye, take care, be happy. धन्यवाद।